Hello friends and my student industrial pharmacy one B P five zero two T के इस वीडियो में हम लोग यूनिट फाइव में Lipsticks के बारे में बात करेंगे। इसके लास्ट वीडियो में हम लोगों ने कॉस्मेटिक के इंट्रोडक्शन के बारे में, क्लासिफिकेशन के बारे में डिटेल में बात कर लिया है। आज हम लोग अपने पहले कॉस्मेटिक प्रोडक्ट Lipsticks के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग Lipsticks की डेफिनेशन के बारे में बात करेंगे, इसकी Ideal Properties के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग लिपस्टिक के Formulation के बारे में बात करेंगे कि इसमें हम लोग क्या-क्या चीज़ें ऐड करते हैं और लिपस्टिक की मैन्युफैक्चरिंग के बारे में यहाँ पे डिटेल में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महमताब सिंह, तो चलिए शुरू करते हैं।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Dr. PKS and Dr. MPS Classes को और करें अपने B.Pharm D.Pharm का सपना साकार। Download the app now.
तो अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारे Lipsticks हैं उनके बारे में बात करते हैं तो जो हमारे Lipsticks हैं ये ऐसी प्रिपरेशंस होती हैं जो कि वुमेन्स अधिकतर यूज़ करते हैं अपनी जो लिप्स हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, उनको वहाँ पे अट्रैक्टिव करने के लिए और रिपेयर करने के लिए भी यूज़ करते हैं। तो अगर हम लोग लिपस्टिक की जो हमारी डेफिनेशन है उसके बारे में बात करते हैं तो जो हमारे Lipsticks हैं ये एक हमारे कॉस्मेटिक प्रोडक्ट होते हैं जिनके अंदर हम लोग जो पिगमेंट्स हैं, कलर्स हैं उनको यूज़ करते हैं, ऑयल्स को यूज़ करते हैं, वैक्सेस को यूज़ करते हैं और इसमें हम लोग जो हमारे इमोलिएंट्स हैं जो कि हमारे लिप्स को सॉफ्ट करते हैं उनको बेसिकली हम लोग यूज़ करते हैं। और जो हमारे लिप्स हैं, जो हमारी Lipsticks हैं वो हमारे लिप्स को एक प्रॉपर जो कलर है वो देने का काम करती हैं और एक प्रॉपर टेक्सचर को देने का काम करते हैं। तो आसान तरीके से कहें तो इसमें हम लोग जो पिगमेंट हैं, ऑयल्स हैं, वैक्स हैं और इमोलिएंट्स को बेसिकली यूज़ करते हैं। ये हमारे लिप्स को एक प्रॉपर कलर और टेक्सचर स्ट्रक्चर देने का काम करते हैं। तो अगर हम लोग लिपस्टिक को देखें तो ये इसको हम लोग लिप कॉस्मेटिक के नाम से भी इंडिकेट करते हैं और अधिकतर वुमेन्स इसको यहाँ पे यूज़ करते हुए हमें देखने को मिलती हैं। तो अगर हम लोग जो हमारे Lipsticks हैं उनके बारे में बात करें तो इसमें हम लोग एक यहाँ पे सूटेबल जो परफ्यूम है उसको भी ऐड करते हैं, उसकी जो एक्सेप्टेंस है उसको और इम्प्रूव करने के लिए। और इसको यहाँ पे एक स्टिक के फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग जो हमारा मोल्ड्स वगैरह होते हैं उसमें इसको सिंपली मोल्डेड करने का काम करते हैं। जो हमारे सांचे वगैरह हैं उनमें सिंपली इसको ढालने का काम करते हैं। अब हम लोग यहाँ पे जो हमारे लिप्स, जो हमारे Lipsticks हैं उनकी क्या Ideal Properties होती हैं उसके बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो जो हमारी सबसे पहली प्रॉपर्टी हमारे लिपस्टिक के अंदर होनी चाहिए कि जो हमारी लिपस्टिक है वो लिप्स को एक वहाँ पे इफिशियंट वे में प्रॉपरली कवर करनी चाहिए। मीन्स जब भी उसको लिप्स पे अप्लाई किया जाए वो एक वहाँ पे जो है हमारी यूनिफॉर्म लेयर को लिप्स के ऊपर फॉर्म करनी चाहिए। और इसका जो हमारा कलर है और ग्लॉस है वो हमें यहाँ पे लॉन्ग लास्टिंग देखने को मिलना चाहिए। इसका जो हमारा वो कलर है वो भी काफ़ी अच्छा होना चाहिए और इसका जो ग्लॉस है या कह सकते हैं चमक है वो हमें लंबे समय तक यहाँ पे सिंपली देखने को मिलनी चाहिए। उसके बाद में जो अगली प्रॉपर्टी है इसका जो हमारा कलर की इंटेंसिटी है वो भी प्रॉपरली मेंटेन होनी चाहिए। मीन्स जब भी इसको अप्लाई किया जाए एक वहाँ पे वो लंबे कह सकते हैं समय तक उसका जो कलर है उसकी इंटेंसिटी वहाँ पे बरकरार रहनी चाहिए। उसके बाद में अगली जो प्रॉपर्टी है वो क्या है कि जो हमारे Lipsticks हैं ये हमारे लिप्स के ऊपर वहाँ पे हमें फर्मली अडहर्ड होते हुए देखने को मिलना चाहिए। प्रॉपरली हमारे लिप्स के ऊपर एक थिन लेयर के रूप में चिपकते हुए देखने को हमें मिलनी चाहिए और इसमें किसी भी प्रकार का ग्रीसी अपीयरेंस नहीं होना चाहिए, ऑयली लुक बेसिकली यहाँ पे इनके अंदर नहीं होना चाहिए। उसके बाद जो अगली प्रॉपर्टी है इनके अंदर एक अच्छी थिक्सोट्रॉपिक प्रॉपर्टी होनी चाहिए। मीन्स जब इनको लिप्स के ऊपर अप्लाई किया जाए तो जब इनको स्टोर करते हैं तो क्या होता है कि ये अप्रॉक्सीमेटली जो हमारा सॉलिड है उसके फॉर्म में होती हैं। जब लिप्स पे अप्लाई किया जाए तो जो लिप का टेम्परेचर है उसमें ये हमें वहाँ पे हल्का सा सॉफ्ट होते हुए देखने को प्राप्त होनी चाहिए, जिससे कि हमें वहाँ पे एक मिनिमम प्रेशर को अप्लाई करना पड़े एक जो हमारा कलर है लिपस्टिक का उसको वहाँ पे डिपॉजिट करने के लिए, लिप्स के ऊपर डिपॉजिट करने के लिए। उसके बाद जो इसकी अगली हमारी प्रॉपर्टी है वो है कि ये हमारे लिप्स को प्रॉपरली सॉफ्ट जो करना चाहिए। जब भी लिपस्टिक को लिप्स के ऊपर अप्लाई किया जाए तो वो हमारे लिप्स को एक सॉफ्ट लुक वहाँ पे सॉफ्टनेस उसको वहाँ पे सिंपली प्रोवाइड करना चाहिए। उसके बाद में अगर हम लोग अगली प्रॉपर्टी को देखें तो ये हमारा जो ग्रिटीनेस है उससे सिंपली ये फ्री होना चाहिए। मीन्स उस प्लेस पे हमें खुरदुरापन अपने Lipsticks में देखने को प्राप्त नहीं होना चाहिए और इसकी जो ड्राइंग है वो भी बेसिकली हमें नहीं होते हुए देखने को मिलनी चाहिए। मीन्स जब इसको स्टोर करें तो ये वहाँ पे कम्प्लीटली ड्राई ना हो, ये भी प्रॉपर्टी उसके अंदर होनी चाहिए। और जब इसको लिप्स के ऊपर अप्लाई किया जाए तो जो उससे फिल्म फॉर्म हो वो भी जल्दी से ड्राई नहीं होना चाहिए। अगर वो ड्राई हो जाएगा तो फिर वो हमारे वो लिप्स से हमें लीच आउट होते हुए देखने को प्राप्त होगा। उसके बाद में अगली जो प्रॉपर्टी है कि ये जो हमारे लिप की स्किन है उसके साथ में नॉन इरिटेटिंग होना चाहिए, उसमें किसी भी प्रकार का इरिटेशन कॉज नहीं करना चाहिए। उसके बाद जो अगली प्रॉपर्टी इसके अंदर होनी चाहिए, इसके अंदर एक हमें जो प्लीजेंट ऑर्डर और फ्लेवर है वो बेसिकली हमें अपने Lipsticks में जो है देखने को मिलना चाहिए, हमें ऐड करना चाहिए, जिससे कि उसकी एक्सेप्टेंस और वहाँ पे अच्छी हो। उसके लिए हम लोग एक अच्छा जो हमारा ऑर्डर है, फ्लेवर है, वो अपने Lipsticks में प्रोवाइड करते हैं। और यहाँ पे जो हमारा स्वेटनिंग की प्रोसेस है वो भी हमें इसमें नहीं देखना चाहिए, ये इससे फ्री होना चाहिए। उसके बाद जो अगली प्रॉपर्टी है जो कि हमारे लिपस्टिक के अंदर हमें डिज़ायर्ड होती है कि ये आसानी से अप्लीकेबल होनी चाहिए, इसको आसानी से अप्लाई किया जा सके, ये ऐसा हमारा लिपस्टिक वहाँ पे होना चाहिए। और जब आवश्यकता हो तो उसको आसानी से रिमूव भी कर सके, ये भी प्रॉपर्टी हमारे Lipsticks में होनी चाहिए। उसके बाद में जो अंतिम प्रॉपर्टी है जो कि हमें अपने अप्रॉक्सीमेटली हर फार्मास्यूटिकल प्रिपरेशन में देखने को मिलनी चाहिए और ऐसी ही हमारे Lipsticks में भी होनी चाहिए कि ये यहाँ पे हमें फिजिकली और केमिकली स्टेबल देखने को प्राप्त होना चाहिए थ्रू आउट इसकी एक्सपायरी जो है उसमें हमें ये यहाँ पे जो है फिजिकली और केमिकली हमें प्रॉपरली स्टेबल देखने को प्राप्त होना चाहिए।
अब हम लोग यहाँ पे लिपस्टिक के Formulation के बारे में बात कर लेते हैं कि हम लोग कौन-कौन सी चीज़ों को लिपस्टिक को प्रिपेयर करने में यूज़ करते हैं। तो इसमें जो हमारा सबसे पहली चीज़ है वो हमारे वैक्स मिक्सचर्स होते हैं। तो जो भी हमारा लिपस्टिक है जब उसका हमारा Formulation होता है तो उसमें उसका जो सॉलिड कंपोनेंट है जो कि उसको सॉलिड बनाने का काम करता है, उसमें हम लोग अधिकतर जो हमारे नेचुरल वैक्सेस हमें प्राप्त होते हैं उनको हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो इस कंडीशन में क्या है कि ये जो हमारे वैक्सेस हैं ये यहाँ पे एक जो ग्लॉस है और हार्डनेस है वो हमारे जो लिपस्टिक है उसमें प्रोवाइड करने का हमें यहाँ पे काम करते हैं कि मीन्स जो हमारी लिपस्टिक है उसमें एक प्रॉपर जो चमक है और उसकी जो हार्डनेस है उसको सिंपली वहाँ पे प्रोवाइड करने का काम करते हैं। और ये जो इसका ग्लॉस और हार्डनेस है वो हमारा जो वैक्स हम लोग यूज़ करते हैं उसकी क्वालिटी के ऊपर बेसिकली हमें और उसकी कैरेक्टरिस्टिक के ऊपर बेसिकली हमें डिपेंड होते हुए देखने को मिलती है। जितनी अच्छी क्वालिटी का हम लोग वैक्स यूज़ करेंगे उतना ही हमें अच्छा वहाँ पे उसका ग्लॉस और हार्डनेस देखने को प्राप्त होगा। उसके बाद में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग अलग-अलग जो मेल्टिंग पॉइंट के हमारे वैक्सेज होते हैं उनको बेसिकली हम लोग यहाँ पे मिक्सचर के रूप में यूज़ करते हैं एज ए जो हमारा वैक्स मिक्सचर है उसमें, क्योंकि जब हम लोग अलग-अलग मेल्टिंग पॉइंट के वैक्सेस को यूज़ करते हैं तो फिर हमें जो वहाँ पे उससे जो उसकी वो कैरेक्टरिस्टिक होनी चाहिए, जो उसका हमें हार्डनेस चाहिए, वो हमें वहाँ पे मिलते हुए देखने को प्राप्त होता है। उसके बाद में अगर हम लोग इसके एग्जाम्पल्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग जो काफ़ी सारे हमारे वैक्सेज हैं उनको अपने Lipsticks में यूज़ करते हैं। इसमें जो हमारा होता है वो सीटोस्टेरल अल्कोहल है, उसको यूज़ करते हैं। 42 से 45 डिग्री सेंटीग्रेड इसका मेल्टिंग पॉइंट होता है। 2 से 3% की कंसंट्रेशन में इसको यूज़ करते हैं और ये हमारे जो लिपस्टिक है उसमें इमोलिएंट प्रॉपर्टी को मेंटेन करने का काम करता है। उसमें उसके बाद जो हमारा यहाँ पे वो सेटाइल अल्कोहल है, अगर उसको देखें तो इसका मेल्टिंग पॉइंट 45 से 50 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास होता है और इसको हम लोग 2 से 3% की कंसंट्रेशन में यूज़ करते हैं और ये अगेन इसके अंदर इमोलिएंट प्रॉपर्टी हमें देखने को मिलती है। उसके बाद में जो हमारा यहाँ पे होता है वो सेरिन वैक्स है, अगर उसके उसको देखें तो इसका जो हमारा मेल्टिंग पॉइंट है ये 60 से हमारा 75 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच है। इसको हम लोग 5 से 20% की कंसंट्रेशन में यूज़ करते हैं और ये मेल्टिंग पॉइंट को बेसिकली वहाँ पे इन्हेंस करने के लिए हम लोग इसको उपयोग करते हैं। तो इस कंडीशन में हम लोग यहाँ पे और भी जो हमारे यहाँ पे वैक्सेज हैं उनको यूज़ करते हैं, जिसमें हमारा जो होता है यहाँ पे वाइट बीज वैक्स उसको यूज़ करते हैं। हमारा यहाँ पे वो कैंडलल जो वैक्स है उसको हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं। हमारा जो होता है कार्नोबा वैक्स उसको यूज़ करते हैं। हार्ड जो पैराफिन है, सॉफ्ट हमारा पैराफिन है, इनको भी हम लोग एज ए जो वैक्स है अपने Lipsticks में बेसिकली यूज़ करते हैं। ये इनके हमारे मेल्टिंग पॉइंट्स हैं, ये इनकी कंसंट्रेशन है और ये इनका यूज़ करने का हमारा जो पर्पज़ है वो है। तो इनमें से आप लोग कुछ एग्जाम्पल्स को अच्छे से याद कर लीजिएगा। अब हम लोग जो हमारा अगला कंपोनेंट है जो कि हम लोग अपने Lipsticks में यूज़ करते हैं वो हमारा जो ऑयली मिक्सचर है वो बेसिकली यहाँ पे होते हैं। तो जो हमारे ऑयली यहाँ पे मिक्सचर्स होते हैं इसको हम लोग अधिकतर जो भी हम लोग वैक्सेज यूज़ करते हैं उनके साथ में प्रॉपरली ब्लेंड करने का काम करते हैं, उनके साथ में प्रॉपरली मिक्स करने का काम करते हैं। और ये यहाँ पे क्या करते हैं कि जब हम लोग लिपस्टिक को अप्लाई करते हैं तो जब हम लोग ऑयल मिक्सचर को उसमें यूज़ करते हैं तो हमें एक वहाँ पे प्रॉपर फिल्म उसकी अपने लिप्स के ऊपर फॉर्म होते हुए देखने को मिलती है। और ये जो हमारे ऑयल्स हैं इनको हम लोग यहाँ पे इसलिए भी यूज़ करते हैं कि ये इस प्लेस पे जो हमारा सॉल्वेंट है उसकी तरह भी यूज़ करते हैं या डिस्पर्सिंग एजेंट की तरह हम लोग इसको यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो आसान तरीके से कहें तो जो भी हमारे ऐसे कंपोनेंट हैं जो कि ऑयल में सॉल्युबल होते हैं उनके लिए ये हमारा सॉल्वेंट की तरह एक्ट यहाँ पे कर सकता है, और ऐसे कंपोनेंट जो कि हमारे ऑयल्स में सॉल्युबल नहीं होते हैं उनके लिए ये यहाँ पे डिस्पर्सिंग एजेंट की तरह हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। अब हम लोग अगर यहाँ पे बात करते हैं तो ये जो हमारा यहाँ पे होता है मिक्सचर, उसको यूज़ करने का जो हमारा यहाँ पे मेन पर्पज़ है अगर उसके बारे में बात करें तो जो हमारा ऑयल का यहाँ पे होता है मिक्सचर, वो यहाँ पे इस प्लेस पे क्या करता है कि जो भी हमारी लिपस्टिक है वो आसानी से हमारे लिप्स के ऊपर स्प्रेड हो सके, उसके लिए हम लोग बेसिकली इसको यूज़ करते हैं। उसकी जो हमारी थिन फिल्म है वो वहाँ पे प्रॉपरली फॉर्म हो उसके लिए उपयोग करते हैं, और जो उसकी हमारा जो लिप्स को कवर करने की हमारी कैपेसिटी है पावर है उसको भी अच्छा करने के लिए बेसिकली हम लोग ऑयल्स को यहाँ पे यूज़ करते हैं। अगर हम लोग इसके एग्जाम्पल्स को लें तो इसमें हम लोग यहाँ पे काफ़ी सारे जो ऑयल्स हैं उनको बेसिकली अपने लिप्स में लिपस्टिक को फॉर्मुलेट करने में यूज़ करते हैं। इनमें से कुछ एग्जाम्पल्स को आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा, एग्जाम में आपके लिए काफ़ी हेल्प करेगा। अब इसमें जो हमारा तीसरा कंपोनेंट है वो हमारे सिंपली जो ब्रोमो मिक्सचर्स होते हैं उनको हम लोग अपने लिपस्टिक में अधिकतर यूज़ करते हैं। तो ये यहाँ पे क्या करते हैं कि जो हमारी लिपस्टिक्स होती हैं उनकी जो वहाँ पे फिजिकल फॉर्म है उसको सिंपली मेंटेन करने के लिए हम लोग ब्रोमो मिक्सचर्स को यहाँ पे यूज़ करते हैं, और ये हमारे सिंपली ब्रोमो एसिड्स जो होते हैं वो यहाँ पे कहलाते हैं। अगर हम लोग इसकी कंसंट्रेशन के बारे में बात करते हैं तो इसको हम लोग जो हमारे ब्रोमो एसिड्स हैं इनको अप्रॉक्सीमेटली दो से तीन परसेंट की कंसंट्रेशन में अपने लिपस्टिक्स में यूज़ करते हैं। और अगर इनके लिए जो सॉल्वेंट है अगर उसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारा जो यहाँ पे होता है कैस्टर ऑयल है, हमारा जो होता है ब्यूटाइल स्टेरेट है, टी एच एफ ए है, हमारा एसीटेट है, स्टेरेट है, हमारा बेंजोएट है, हमारा वो ग्लिसरिल जो मोनोस्टेरेट है, हमारा पी जी है और पॉलीथिलीन ग्लाइकॉल है, इन सबको हम लोग एज ए सॉल्वेंट अपने ब्रोमो एसिड्स के लिए यूज़ करते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारा ब्रोमो एसिड है उसके बारे में बात करते हैं तो ये बेसिकली दो क्लास के होते हैं। पहला है जो कि हमारा होता है रेड जो ब्रोमो एसिड है, हमारा ब्रोमो मिक्सचर है वो होता है, ये हमारे लिपस्टिक को रेड शेड देने का काम करता है। और जो दूसरा है वो हमारा ऑरेंज जो हमारा वो रेड ब्रोमो एसिड है वो है, ये हमारा जो लिपस्टिक है उसको अप्रॉक्सीमेटली पिंक कलर देने का काम करता है। अब हम लोग जो हमारे अलग-अलग यहाँ पे कलर्स हैं जो कि हम लोग अपने लिपस्टिक में यूज़ करते हैं, अगर उनके बारे में बात करते हैं तो ये जो हमारे कलर्स हैं ये हमारे लिपस्टिक का जो अपीयरेंस है उसको और अच्छा करने के लिए और उसकी जो वहाँ पे वो कॉमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू के लिए हम लोग बेसिकली इसको यूज़ करते हैं। तो अक्सर जो भी हमारा लिपस्टिक है वो हमें अच्छा वहाँ पे वो दिखना चाहिए, उसी लिए हम लोग उसको वहाँ पे उपयोग करते हैं। तो उसका जो अपीयरेंस है उसको भी अच्छा करने के लिए हम लोग अलग-अलग प्रकार के कलर्स को यहाँ पे उपयोग करते हैं और वो वहाँ पे वो कॉमर्शियली भी जो अगर कोई उसको ख़रीदने आ रहा है तो अगर वो अच्छे कलर का होगा तो उसको वो, वो जो है लेना प्रेफर करेगा। तो इसके लिए भी हम लोग यहाँ पे कलर्स को यूज़ करते हैं। अगर हम लोग जो हमारे कलर्स हैं उसके एग्जाम्पल्स को देखें तो यहाँ पे जो हमारे सॉल्युबल डाइज हैं या हमारा स्टेनिंग डाइज हैं वो यहाँ पे होते हैं, जिसमें हमारा जो होता है वो यहाँ पे होता है फ्लोरोसेंस है या जो हमारा इओसिन है उसको बेसिकली हम लोग यहाँ पे उपयोग करते हैं। तो जैसा नाम से इंडिकेटेड है ये हमारे सॉल्युबल डाइज होते हैं, मीन्स ये हमारे ऑयल्स वगैरह में हमें डिजॉल्व कम्प्लीटली होते हुए देखने को मिलते हैं। और जो हमारा दूसरा क्लास है वो हमारे यहाँ पे जो होते हैं इनसॉल्युबल डाइज हैं, या इनको हम लोग जो हमारा नॉन स्टेनिंग डाइज है उसके नाम से भी इंडिकेट करते हैं या लेक डाई के नाम से भी इंडिकेट करते हैं। इनको भी हम लोग अपने Lipsticks में यूज़ करते हैं। तो इसमें जो हमारा यहाँ पे कैल्शियम है, हमारा बेरियम है, एल्युमिनियम है, स्ट्रॉन्टियम है, इसके जो हमारे लेक्स वगैरह होते हैं उनको हम लोग यहाँ पे एज ए जो कलर है अपने Lipsticks में यूज़ करते हैं। इसमें जो हमारा टाइटेनियम डाईऑक्साइड है उसको भी हम लोग एक परसेंट की कंसनट्रेशन में यूज़ करते हैं और ये हमें पिंक शेड यहाँ पे बेसिकली देने का काम करता है। उसके बाद इसमें जो हमारा अगला कंपोनेंट है वो हमारे जो प्रिजर्वेटिव्स होते हैं उनको हम लोग बेसिकली यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो अगर हम लोग प्रिजर्वेटिव्स के बारे में बात करते हैं तो जो हमारी Lipsticks हैं उनमें वो उनके अंदर हमें मॉइस्चर देखने को मिलता है, जिसके कारण उसमें हमें माइक्रोबियल ग्रोथ होने के चांसेस वहाँ पे ज़्यादा होते हैं। तो इसलिए हम लोग प्रिजर्वेटिव्स को अपने Lipsticks में यूज़ करते हैं माइक्रोबियल ग्रोथ को प्रिवेंट करने के लिए। तो अगर हम लोग इसके एग्जाम्पल को लें तो यहाँ पे हम लोग 0.1% में प्रोपिल हमारा जो होता है यहाँ पे पैराहाइड्रोक्सी बेंजोएट उसको बेसिकली यहाँ पे प्रिजर्वेटिव की तरह अपने Lipsticks में यूज़ करते हैं। उसके बाद में जो हमारा अगला कंपोनेंट है जो कि हम लोग Lipsticks में यूज़ करते हैं वो हमारे एंटीऑक्सीडेंट्स बेसिकली यहाँ पे होते हैं। तो यहाँ पे हम लोग अधिकतर जो हमारे Lipsticks हैं उनमें जो ऑयल बेस को यूज़ करते हैं उसका जो हमारा वो होता है वो रेंसिडिफिकेशन की प्रोसेस होती है, जिसमें हमारा जो ऑयल है वो हमें ऑक्सीडाइज होते हुए देखने को मिलता है। उसको बेसिकली प्रिवेंट करने के लिए हम लोग इसको यहाँ पे यूज़ करते हैं और जनरली इसको हम लोग कम्बिनेशन में यूज़ करते हैं। तो इसमें जो हमारा होता है यहाँ पे कह सकते हैं कि ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सी एनिसॉल होता है, जिसको हम लोग B H T, B H A से इंडिकेट करते हैं, उसको यूज़ करते हैं। यहाँ पे हम लोग जो हमारा होता है ब्यूटाइलेटेड हाइड्रोक्सी टॉलुइन है, जिसको हम लोग बी एच टी से इंडिकेट करते हैं, उसको उपयोग करते हैं। जो हमारा यहाँ पे प्रोपिल गैलेट है उसको यूज़ करते हैं एज ए एंटीऑक्सीडेंट, और सिट्रिक एसिड को बेसिकली हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं। इनको हम लोग कम्बिनेशंस में यहाँ पे यूज़ करते हैं। और जो हमारा अगला कंपोनेंट है जो कि हम लोग अपने जो Lipsticks है उसको और बेहतर करने के लिए यूज़ करते हैं, वो हमारे यहाँ पे परफ्यूम्स बेसिकली होते हैं। तो अगर हम लोग परफ्यूम्स के बारे में बात करते हैं तो इसमें जो हम लोग फैट और वैक्स को यूज़ करते हैं, उनका जो बैड ऑर्डर है, उनकी जो ख़राब महक है उसको सिंपली मास्क करने के लिए हम लोग यहाँ पे परफ्यूम्स को यूज़ करते हैं। और ये हमारा जो अट्रैक्टिव फ्लेवर है या जो इसकी अच्छी महक है उसको सिंपली इम्पार्ट और इम्प्रूव करने के लिए हम लोग बेसिकली यहाँ पे फ्लेवर्स को यूज़ करते हैं। और भी कंपोनेंट को हम लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, लाइक जो हमारे ओपेसिफायर्स होते हैं उनको भी हम लोग हमारे कुछ Lipsticks वगैरह में उपयोग करते हैं। और भी जो हमारे कंपोनेंट हैं जो, जो कि वहाँ पे रिक्वायर्ड हैं उनको भी हम लोग यूज़ करते हैं। बट ये जो सात हैं इनको हम लोग बेसिकली अपने हर Lipsticks में यहाँ पे यूज़ करते हैं। अब हम लोग यहाँ पे लिपस्टिक के मैन्युफैक्चरिंग या उसके प्रिपरेशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग लिपस्टिक के मैन्युफैक्चरिंग या प्रिपरेशन के बारे में बात करते हैं तो इसमें हम लोग यहाँ पे दो चीज़ों को सबसे पहले बनाते हैं। उसमें हमारा जो पहला है वो हमारा ब्रोमो मिक्सचर है और दूसरा हमारा जो कलर मिक्सचर है वो यहाँ पे है। तो अगर हम लोग जो ब्रोमो मिक्सचर है उसके बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले हम लोग इसको प्रिपेयर करते हैं। इसमें जो हमारा डाई स्टफ है जो कि हम लोग यहाँ पे जो हमारे कह सकते हैं कि ब्रोमो एसिड्स वगैरह हैं उनको फिर वहाँ पे सुइटेबल सॉल्वेंट में सबसे पहले डिज़ोल्व कर लेते हैं और जब वो उसमें डिज़ोल्व हो जाता है तो फिर उसको हम लोग वहाँ पे एक साइड में रख देते हैं। उसके बाद में हम लोग जो हमारा है दूसरा जो कि कलर मिक्सचर है उसको अब प्रिपेयर करेंगे। इसमें हम लोग जो हमारी लेक कलर्स या लेक डाइज वगैरह है उनको यहाँ पे सिंपली उपयोग करते हैं और उसको जो हमारा कैस्टर ऑयल है उसमें हम लोग डिज़ोल्व कर लेते हैं। तो जब हम लोग इसको कैस्टर ऑयल में डिज़ोल्व करते हैं तो हमें वहाँ पे एक पेस्ट बनते हुए देखने को मिलता है। तो ये जो हमारा पेस्ट है इसको फिर हम लोग एक जो हमारा होता है ट्रिपल रोलर मिल उसके थ्रू पास करते हैं, जिससे कि हमें एक वहाँ पे स्मूथ और जो ग्रिटी पार्टिकल्स हैं उनसे फ्री एक पेस्ट प्राप्त हो जाए, जिसके लिए हम लोग इसको यहाँ पे ट्रिपल रोलर से पास करते हैं। और उसके बाद में ये जो हमारा यहाँ पे ब्रोमो मिक्सचर फॉर्म हुआ है और हमारा कलर मिक्सचर फॉर्म हुआ है, इन दोनों को हम लोग आपस में सिंपली यहाँ पे मिक्स कर देते हैं। तो अब हमारा यहाँ पे जो हमारा कलर और ब्रोमो मिक्सचर है वो सिंपली यहाँ पे फॉर्म हो गया। अब हम लोग इस प्लेस पे क्या करते हैं कि अब हम लोग यहाँ पे जितने भी वैक्सेस हम लोग यूज़ करने वाले हैं उनको अब हम लोग यहाँ पे मेल्ट करते हैं। किस तरह से मेल्ट करते हैं तो यहाँ पे increasing order of melting point में हम लोग सिंपली इसको मेल्ट करते हैं। मीन्स हम लोग यहाँ पे सबसे पहले उस वैक्स को मेल्ट करेंगे जिसका कि मेल्टिंग पॉइंट सबसे कम हो। उसके बाद में उससे जो हमारा एक तो वो ज़्यादा मेल्टिंग पॉइंट का वैक्स है उसको हम लोग मेल्ट करेंगे और लास्ट में हम लोग सबसे ज़्यादा मेल्टिंग पॉइंट वाले वैक्स को सिंपली यहाँ पे जो है मेल्ट करेंगे। और उसके बाद में जो हमारा यहाँ पे फॉर्म हुआ था कलर और ब्रोमो मिक्सचर फॉर्म हुआ था, फिर उसको हम लोग इसके अंदर ऐड करके प्रॉपरली मिक्स कर देते हैं। और जब ये इसके अंदर प्रॉपरली मिक्स हो जाता है तो फिर अगेन एक वहाँ पे फाइन स्मूथ पेस्ट प्राप्त करने के लिए हम लोग उसको मेल्ट करते हैं। वहाँ पे उसको फिर से हम लोग जो हमारा यहाँ पे वो ट्रिपल रोलर मिल है उससे सिंपली पास करने का काम करते हैं। अब हमारा यहाँ पे जो पेस्ट है, स्मूथ पेस्ट है, उसका फॉर्मेशन हो गया। अब हम लोग इस प्लेस पे क्या करेंगे कि जो हमारे और कंपोनेंट हैं उनको सिंपली यहाँ पे ऐड करना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे अब हम लोग क्या करते हैं कि जितने भी हमारे ऑयल्स यहाँ पे अभी तक बचे हैं उनमें हम लोग जो हमारा प्रिजर्वेटिव है और एंटीऑक्सीडेंट है उसको सिंपली हम लोग उस ऑयल में जो है डिज़ोल्व कर देते हैं। और जब वो हमारे ऑयल में कम्प्लीटली डिज़ोल्व हो जाता है तो फिर हमारा जो मिल्ड मिक्सचर है जो कि हमारा जो फाइन स्मूथ पेस्ट के फॉर्म में है उसमें सिंपली उसको ऐड कर देते हैं और अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब हमारा यहाँ पे एक चीज़ अभी छूट गया जो कि है परफ्यूम। तो अगर हम लोग परफ्यूम के बारे में बात करते हैं तो फिर हम लोग इसको जो भी हमारा मिक्सचर फॉर्म हुआ है उसमें वहाँ पे ऐड करते हैं और जेंटली मिक्स्ड करने का काम करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग इस चीज़ का ध्यान रखते हैं कि जो हमारा परफ्यूम है अगर उसका टेम्परेचर बढ़ेगा तो वो हमें वहाँ पे जो है इवापोरेट होते हुए या हम कह सकते हैं कि वो वहाँ पे हमें जो उसकी होती है वेपर की फॉर्म में उसमें हमें कन्वर्ट होते हुए अपने प्रिपरेशन से बाहर निकलते हुए देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे हम लोग इस चीज़ का ध्यान रखते हैं कि इसको हम लोग लो टेम्परेचर पे मिक्स करने का काम करते हैं। तो जब हमारा यहाँ पे परफ्यूम कम्प्लीटली मिक्स हो जाता है, अब हम लोग इस प्लेस पे एक जो भी हमारे जो हमारे वहाँ पे होते हैं मोल्ड्स वगैरह हैं, हमारे जो वहाँ पे सांचे वगैरह हैं, वो वहाँ पे उसको अच्छे से लुब्रिकेटेड कर लेते हैं और उसको हल्का सा वहाँ पे वार्म हम लोग कर लेते हैं। और उसके बाद में फिर हम लोग जो ये मिक्सचर फॉर्म हुआ है उसको सिंपली इसमें पोर करने का, डालने का काम करते हैं। तो जब हम लोग जो भी हमारा मिक्सचर फॉर्म हुआ है जब उसको मोल्ड्स में डाल देते हैं तो क्या होता है कि वो उसका शेप वहाँ पे जो है वो ले लेता है। और जब वो उसका वहाँ पे शेप वो ले लेता है तो फिर उसके बाद में हम लोग इसको हल्का सा ठंडा चिल्ड करने का काम करते हैं। तो जब हम लोग इसको यहाँ पे चिल्ड करते हैं तो फिर हमारे जो वैक्सेज हैं उनका हमें वहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट जो उसका होता है कॉन्ट्रैक्शन या संकुचन होते हुए देखने को मिलता है। तो जब हमारे वैक्स वहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तो क्या होता है कि फिर हमारी जो स्टिक्स वहाँ पे फॉर्म होती हैं मोल्ड्स के अंदर उसको वहाँ पे आसानी हो जाती है बाहर निकालने में। वहाँ पे जो उसका वहाँ पे इजेक्शन है वो हमें आसानी से होते हुए देखने को मिलता है। तो जब हमारे वैक्सेस का कॉन्ट्रेक्शन होगा तो क्या होगा कि उसका जो हमारा साइज है वो हमें हल्का सा घटते हुए देखने को प्राप्त होगा, तो आसानी से वो हमारे मोल्ड से हमें बाहर निकलते हुए देखने को मिल जाएंगी। तो यहाँ पे हम लोगों ने एक जो फार्मूला है उसको लिया है। ये ये जो फार्मूला है ये हमारा ये जो एक फार्मूला है ये हमारे एक ही लिपस्टिक का यहाँ पे फार्मूला है। तो यहाँ पे जो हमारे अलग अलग इंग्रेडिएंट हैं वो हम लोगों ने इस साइड लिए हैं और ये जो हमारी इसकी टोटल क्वांटिटी है वो हंड्रेड ग्राम है। तो यहाँ पे हम लोग हंड्रेड ग्राम के लिए कौन सा कंपोनेंट कितना लेंगे उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा कैस्टर ऑयल है उसको हम लोग अप्रॉक्सीमेटली 54 ग्राम के आसपास यूज़ करते हैं। हमारा जो होता है एनहाइड्रस हमारा वो लेनोलिन है उसको हम लोग यहाँ पे 11 ग्राम के आसपास यूज़ करते हैं। जो हमारा वो कैंडल वैक्स है उसको हम लोग 9 ग्राम में यूज़ करते हैं। हमारा जो होता है आइसोप्रोपिल मिस्टेरेट उसको हम लोग 8 ग्राम के आसपास यूज़ करते हैं। वाइट बीज वैक्स को भी हम लोग 5 ग्राम में यूज़ करते हैं। हमारा कार्नोबा वैक्स को 3 ग्राम में यहाँ पे उपयोग करते हैं। जो हमारा यहाँ पे होता है एजो वो कैरेटिव वैक्स है उसको हम लोग 3 ग्राम में उपयोग करते हैं। जो इओसिन है उसको हम लोग यहाँ पे 2 ग्राम की कंसंट्रेशन में यूज़ करते हैं। लेक्स को हम लोग अप्रॉक्सीमेटली 5 ग्राम की कंसंट्रेशन में यूज़ करते हैं। जो हमारा यहाँ पे वो रोज़ फ्लेवर है या जो हमारा वो टोकोफेरॉल है या जो हमारा यहाँ पे है पैराबेन, उसको हम लोग बेसिकली क्वांटिटी सफिशिएंट के अनुसार यहाँ पे उपयोग करते हैं। तो ये हमारा एक जो आ, आ, कह सकते हैं फार्मूला है हमारे लिपस्टिक का। तो इसको भी आप लोग एक बार अच्छे से याद कर लीजिएगा। तो I think so जो हमारी Lipsticks हैं उनका इंट्रोडक्शन, उसकी Ideal Properties, उसका फॉर्मुलेशन और Method of Preparation आप लोगों को प्रॉपरली समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी कहीं कोई कन्फ्यूज़न है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगले वीडियो में हम लोग अपने एक और नेक्स्ट कॉस्मेटिक प्रिपरेशन के बारे में बात करेंगे। Thank you.